नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार में बेहतरीन कामकाज होता हुआ दिख रहा है, यानी इससे अच्छा नहीं हो सकता, जो एक्सपेक्ट किया था वही हो रहा है। आप सभी के साथ कल late night video, in fact late night नहीं, सवा दस बजे के करीब थी, आप चाहो तो लेट नाइट कह सकते हो। उसमें मैं हमेशा मार्केट अगले दिन के लिए डिस्कवर कवर करने की कोशिश करते हैं कि भैया कैसा हो सकता है, प्लस जो Stocks आपके लिए Action में रह सकते हैं वो कैसे हो सकते हैं। यहां सबसे पहले तो मैं मार्केट का अपडेट दूं तो 80 पॉइंट निफ्टी ऊपर है, सेंसेक्स में 160 पॉइंट्स की तेजी और मिड कैप स्मॉल कैप बढ़िया कर रहे हैं। बैंक निफ्टी लाल निशान में है, चाहे फ्लैट है लेकिन लाल में है। कल व्यू क्या था कि बैंक निफ्टी और एसबीआई के स्टॉक के रिजल्ट्स पे कोई राय नहीं है, मार्केट जो करेगा वो एक्सेप्ट कर लेंगे। एग्जैक्टली वही हो रहा है, बैंक निफ्टी विपरीत ट्रेड कर रहा है और ट्रस्ट मी एसबीआई के नंबर जो थे ना सबको कंफ्यूज किया था, अच्छे खराब नहीं थे वो, वो न्यूट्रल थे। तो अब न्यूट्रल पे क्या बिना बात के हवाबाजी करना है कि भैया अच्छे नंबर हैं, भगेगा या गिरेगा, जब कुछ नहीं था तो एक्सेप्ट करना ही इस मार्केट में सबसे बड़ी बात है। वो मैंने आपके साथ किया था। आगे बात करूं, जहां आपके साथ तेजी बोली वहां लिटरली तेजी हुई और बढ़िया वाली हुई। टाटा मोटर्स कहा था दमदार नंबर है, दो वीडियोस बनाई थी। कुछ लोग हैं जो बिना बात के ट्रोल करते हैं, होता कुछ नहीं है, मेरे, मेरे को तो कोई फर्क नहीं पड़ता अब, लेकिन उनके चक्कर में ना कमेंट बॉक्स में बहुत सारे नए लोग होते हैं, वो कंफ्यूज हो जाते हैं। जब सामने से मैं कह रहा हूं वीडियो, वीडियो में कि नंबर्स अच्छे लग रहे हैं, सब कुछ अच्छा है, पॉजिटिव इंपैक्ट आना चाहिए। देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता, इसलिए ये नहीं कहते कि आएगा, आना चाहिए बोल रहा था मैं, ठीक है, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले हमने वोल्टास पे कितना गलत पड़े, नंबर खराब लेकिन शेयर सात परसेंट ऊपर, हालांकि गैप डाउन हुआ उसके बाद रिकवर होकर सात परसेंट ऊपर चला गया। तो वो मार्केट है, कुछ भी करेगा, लेकिन जो चीज दिख रही है वो आपके साथ। उसमें कमेंट क्या कर रहे हैं, कल देखना भाई टाटा मोटर्स गिरेगा। अब जो बंदा लेके बैठा है वो बेचारा, उसके दिमाग में कंफ्यूजन क्रिएट हो गया कि यार गिर ना जाए। उसने सुबह हो सकता है छह परसेंट भी बुक कर लिया वो प्रॉफिट, कि यार वो तो कह रहा था गिरेगा। तो ये सारी चीजें ना लोगों को गुमराह कर देती हैं। मैं आपके साथ जो चीज शेयर करता हूं वो हंड्रेड परसेंट नहीं होती है, बट कोशिश ये रहती है कि जो दिख रहा है वो आप तक पहुंचा सकूं बस, क्योंकि हंड्रेड परसेंट अगर क्लेम करेंगे ना तो हमसे बड़ा बेवकूफ कोई है ही नहीं, समझ रहे हो। मार्केट सुप्रीम है और वो रहेगा, बस जो हमने आपके साथ डिस्कस किया वो हो रहा है तो थैंक यू, इससे ज्यादा कुछ नहीं। टाटा मोटर्स लीड कर रहा है मार्केट को और बीपीसीएल और ज्यादा लीड कर रहा है, ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया हुआ है वीकेंड पे भी कि छह सौ की तरफ जा रहा है, तो जाने दीजिए, इसे ट्रेल करते रहिए। हमारे कहने से लिया है तो चार सौ साठ पे बाइंग कराई हुई है आपकी। बाकी अगर आप देखें तो Cipla, Sun Pharma, Coal India lead कर रहे हैं और गिरावट को लीड कर रहा है UPL. कहा था आपसे कि इस कंपनी ने मतलब निवेशकों का जो पैसा चूसा है ना, वो क्या ही बताऊं आपको। छह परसेंट नीचे है, फिफ्टी टू वीक लो लगा दिया एक बार फिर से। बहुत ही खराब नंबर्स थे, बहुत ही ज्यादा खराब थे और उम्मीद भी यही थी गिरेगा और एग्जैक्टली गिरता हुआ भी दिख रहा है। आज तेजी में एक बार फिर सरकारी स्टॉक है, लेकिन सरकारी बैंक है लाइक यूको बैंक अठारह परसेंट की रैली, एसजेवीएन में भी पंद्रह परसेंट की तेजी है। एक बार फिर आईओबी आपके लिए साढ़े बारह percent, then NHPC, then MMTC, ये कुछ तूफानी तेजी में है। वहीं बात करें गिरने वाले तो पेटीएम एक बार फिर दस परसेंट, कल कहा था आपसे कि सर्किट फिल्टर रिवाइज हो गया है, दस परसेंट का हो चुका है, दस परसेंट गिर सकता है, दस परसेंट बढ़ सकता है, दस परसेंट आप देख सकते हो गिर गया। UPL में छह परसेंट की गिरावट है तो बैंक ऑफ इंडिया में साढ़े पांच परसेंट की, दिव्यानी इंटरनेशनल साढ़े चार परसेंट नीचे है तो सेंचुरी प्लाई में भी चार सवा चार परसेंट की गिरावट है। टाटा मोटर साढ़े नौ सौ ऑलरेडी हो चुका है, एनबीसीसी आपके लिए एक सौ इकहत्तर का हो गया, ये तो पता नहीं कौन सी दुनिया में भाग रहा है, तो भागने देते हैं। बात की जाए <clears throat> आज और गिरने वाले तो नवीन फ्लोराइन जब से इसके मैनेजमेंट का रिजाइन आया तब से टूट ही रहा था और आज इसने 52 वीक लो भी हिट करा है, 3275 पे करंटली ट्रेड करता हुआ दिख रहा है आप सभी को इस समय। डिलीवरी के अच्छे नंबर्स थे लेकिन ये स्टॉक ऊपर नहीं गया है। मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाई थी कि अच्छे नंबर्स हैं, जाना चाहिए ऊपर, लेकिन नहीं गया है। तो ये एक स्टॉक है जिसने बाजार में हमें गलत ठहरा दिया। ये होता है, इसीलिए हम हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते हैं। आपको नंबर अच्छे लग रहे हैं, मुझे अच्छे लग रहे हैं, शेयर का प्राइस आपके और मेरे हाथ में नहीं है, तो जो मार्केट करेगा वही हम एक्सेप्ट करेंगे। आगे बात करी जाए तो आपके लिए यहाँ पे और Stocks की भी एक, एक और स्टॉक है जो मैंने आप सभी के साथ डिस्कस किया वो है जीएमआर एयरपोर्ट्स। काफी लोग कह रहे थे इस स्टॉक के बारे में, अब आप देख सकते हैं कहाँ ट्रेड कर रहा है, अठासी रुपए पार हो गया, फिफ्टी टू वीक हाई लग रहा है। तो इतनी जल्दी नहीं होती है ट्रोल, ट्रोल करने के लिए, थोड़ा तो वेट कर लिया करो। अब देख लो आप, अठहत्तर वाला अठासी हो गया, दोबारा मिलेगा भी नहीं अठहत्तर पे अब लोगों को। आगे बात करी जाए मार्केट की तो निफ्टी में अराउंड आपके लिए थर्टीन शेयर नेगेटिव है, जिसके सामने थर्टी, सॉरी थर्टीन यहाँ तेरह शेयर नेगेटिव, इसके सामने thirty seven share positive trade कर रहे हैं। Market breadth thirteen hundred seventy shares positive है, seven sixty four shares negative trade कर रहे हैं आपके लिए। फार्मा, ऑटो, एनर्जी लीड कर रहा है, बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विसेज मार्केट को ड्रैग करने की कोशिश कर रहे हैं इस समय। फ्यूचर्स में एफ I बड़ी बाइंग करके गए थे, जो मैं आपके साथ कल ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। डी I ने अच्छी खासी बाइंग करी थी कैश मार्केट में और D I F I S cash market में हल्का सा लेके गए थे। खबरों वाले Stocks की बात की जाए तो वही है, रिजल्ट स्पेसिफिक Action चल रहा है और रिजल्ट स्पेसिफिक Action ही चलेगा आज भी। आज आपके लिए भारती एयरटेल निफ्टी से अपने नंबर पेश करेगा तो एफएनओ से वरुण बेवरेजेस, अशोक लेलैंड के भी नंबर आते हुए दिखेंगे। बाकी Linde India, BSE, Kansai Nerolac, KPR Mills, ये सारे Stocks भी हैं। Tata chemicals, Alembic pharma, G GE TND India, ये कुछ Stocks हैं जो आज आपके लिए नंबर पेश करेंगे। जैसे जैसे आते जाएंगे मैं आप सभी के साथ डिस्कस करता रहूंगा, तो बने रहिएगा चैनल के साथ। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.